दिल्ली के शराब घोटाले में इडी ने पिछले साल अक्टूबर में संजे सिंग को ग्रफतार किया था आपको बता दे संजे सिंग आम आदनी पार्टी के राजिस सभा के सांसद है 182 दिनों के बाद संजे सिंग जब जमानत पर बाहर आए तो उनका स्वागत फूलो की वर्षा से किया गया संजे सिंग ने तिहार जेल से रिहा होने पर लोगों को संबोधित किया कहा ये वक्त जशन बनाने का नहीं है ये वक्त संघर्ष करने का है हमारी पार्टी के वरिष्ट नेतार विंदकेज जिवाल सतेंद्र जयन और मनीश सिसोधिया अभी जेल के अंदर है बतादे जेल से चूटने के बाद संजे सिंग भारतिय जनता पार्टी पर लगतार हमला बोल रहे हैं उन्होंने पार्टी मुख्याले में कहा कि आम आदमी पार्टी किसी से डरने वाली पार्टी नहीं है जेल से आने के बाद संजे सिंग ने अपनी पहली प्रेस कॉंफरेंस की इस दौरान उन्होंने बीजीपी सरकार पर जम कर निशाना साधा और कहा कि मैं उजागर करूँगा कि कैसे अर्विन केज जिवाल को गिरफतार करने की साजिश रजी गई है उन्होंने कहा कि काम करने वाले सीम को जेल में डाल दिया गया ये शराग घुटाला भारतिय जनतापाटी ने किया है इसमें बीजीपी कर शीर्ष नितरत्व शामिल था इस दौरान उन्होंने मंगूटा परिवार कभी जिक्र किया जिसमें संजे सिंग ने कहा मंगूटा रे पेटी ने एडी को साथ बयान दिये इस तरह बाप बेटे ने कुल दस बयान दिये संजे सिंग ने कहा कि 16 सितंबर 2022 को जब एडी ने मंगूटा से पूछा कि क्या आप अरविन केजडिवाल से मिले थे तो उन्होंने कहा कि मैं चरेटिवल प्रस्ट की जमीन के लिए मिला था फिर उनके बेटे रागव को गरफतार कर पांच महीने तक जेल में रखा जाता है और वो अपना बयान बदल लेता है छे बयानों में रागव ने कहा कि वो केजडिवाल को नहीं जानता लेकिन पांच महीने जेल में रहने के बाद वो दबाव में आकर सात्वा बयान कि आधालत नहीं थे एडी ने अविश्वस्निय दस्तावेदों को देखने की अनुमति दी तो हमें उसास हुआ आविश्वस्निय कि दस्तावेजों में क्या था घोटाला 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 यह शराब घोटाला दुनिया की सबसे बड़ी भार्टी भारती जनता पार्टी ने किया है और इसके अंदर कोई छोटे-मोटे लोग सामिल नहीं है कि इसका भी खुलासा करूंगा आज इसके अंदर कोई छोटे-मोटे लोग सामिल नहीं है भारती जनता पार्टी के सीर्स नेतृत्व के लोग इसमें शामिल है